Hello friends, welcome to Knowledge Hub. दोस्तों, आज हम जानेंगे आम के कुछ घरेलू फ़ायदों के बारे में। आम हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभकारी है। आम शक्तिवर्धक है। आम खाने से रक्त बहुत पैदा होता है। दुबले पतले लोगों का वजन बढ़ता है। मूत्र खुलकर आता है। शरीर में स्फूर्ति आती है। आम का मुरब्बा भी ले सकते हैं। शक्तिवर्धक हेतु भोजन के बाद लगातार दो महीने आम खाएं। आम चूसने के बाद दूध पीने से आंतों को बल मिलता है। आम पेट को साफ करता है। इसमें पोषक और रेचक दोनों गुण होते हैं। यह यकृत की निर्बलता तथा रक्त अल्पता को ठीक करता है। सत्तर ग्राम मीठे आम का रस दो ग्राम सौंठ में मिलाकर प्रातः पीने से पाचन शक्ति बढ़ती है। एक कप आम रस में आधा कप दूध, एक चम्मच घी, दो चम्मच अदरक का रस मिलाकर नित्य जब तक आम मिलते रहें इसे पीते रहें। इससे स्वास्थ्य अच्छा रहेगा तथा रक्त साफ होगा। पथरी के इलाज में आम का उपयोग। आम के ताज़ा पत्ते छाया में सुखाकर बहुत बारीक पीस लें और आठ ग्राम नित्य बासी पानी के साथ प्रातः फेंकी लें। रेत कंकरी दूर हो जाएगी। अमचूर को पानी में पीसकर लगाने से छोटी मोटी फुंसियाँ ठीक हो जाती है। दाढ़ी पर निकलने वाली फुंसियाँ, नाई की हजामत भी ठीक हो जाती है। आम की सूखी गुठली से निकलने वाली गिरी पीसकर नित्य तीन बार सूंघने से नकसीर ठीक हो जाती है। आम का सेवन करने से त्वचा का रंग साफ हो जाता है, रूप में निखार आकर चेहरे की चमक बढ़ती है। टीबी के इलाज में आम का उपयोग। एक कप आम रस में 60 ग्राम शहद मिलाकर नित्य सुबह शाम पिएं। नित्य तीन बार गाय का दूध पिएं। इस प्रकार 21 दिन करने से यक्ष्मा या टीबी में काफ़ी प्रकार का लाभ होता है। जब तक आम मिलता रहे एक गिलास आम रस पीते रहने से चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं पड़ती और झुर्रियाँ हो तो वह मिट जाती है। Okay friends, thanks for watching this video. Hello friends.